हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में। दोस्तों, आज हम आप सभी को PRACTICAL ON SHORT CIRCUIT, यानी हम आज आप सभी को SHORT CIRCUIT पे PRACTICAL करके दिखाएंगे। चलिए शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, मैंने इसके लिए मैंने एक मल्टीमीटर, एक एलईडी वायर, कॉपर वायर और यहाँ पे देखिए दोस्तों, मल्टीमीटर का पॉजिटिव सिरा एलईडी के पॉजिटिव सिरे से और मल्टीमीटर का नेगेटिव सिरा मल्टीमीटर के नेगेटिव सिरे से जुड़ा है। इस समय एलईडी बल्ब जल रही है। जब हम शॉर्ट करेंगे इसको, देखिए तब क्या होता है। देखिए दोस्तों, यहाँ पर हम यहाँ पर शॉर्ट जब हम किए हैं, यानी जो हमारा मल्टीमीटर का ये जो फेज वायर है और ये न्यूट्रल वायर है, SHORT CIRCUIT के डिफिनीशन के अनुसार जब हम इस दोनों वायर को डायरेक्ट कनेक्ट करते हैं, जैसे मैंने किया है, तो उस कंडीशन को SHORT CIRCUIT करते हैं। SHORT CIRCUIT करने से करंट जो है एलईडी में से एलईडी में से ना गुजर के इस कॉपर वायर में से गुजरती है, और जिसके कारण हमारा मल्टीमीटर जो है कंटिन्यूअस बीप की साउंड मार रहा है। सुनिए दोस्तों, ये SHORT CIRCUIT होने का इंडिकेट कर रहा है कि हमारा सिस्टम जो है इस समय SHORT CIRCUIT हो गया है। SHORT CIRCUIT होने से करंट जो है एलईडी वायर में से ना जाके इस कॉपर वायर में से जा रहा है, जो एलईडी वायर के कंपैरिजन में इसे लीस्ट रेजिस्टेंस पाथ प्रदान करता है, यानी कम रेजिस्टेंस प्रदान करता है। और हम जानते हैं करंट हमेशा कम रेजिस्टेंस वाले पाथ से फ्लो होना प्रीफर करती है। देखिए दोस्तों, बीप मार रहा है। अभी हम देखिए इस कॉपर वायर को हटाएंगे, एलईडी बल्ब जलने लगेगी। देखिए दोस्तों, यहाँ से हमने कॉपर वायर को हटाया, एलईडी बल्ब हमारी जलने लगी। देखिए दोस्तों, फिर से लगाएंगे, नहीं जलेगी, शॉर्ट मारेगी। दोस्तों देखिए दोस्तों, मैंने यहाँ शॉर्ट कर दिया, नहीं जली, छोड़ दिया। देखिए दोस्तों, जल गई। देखिए शॉर्ट किया, हमारा मल्टीमीटर बीप की साउंड मार रहा है। छोड़ दिया, नहीं जले, क्योंकि ये कॉपर कंडक्टर ये वाला इसे लीस्ट रेजिस्टिव पाथ प्रदान कर रहा है। यहाँ पे देखिए दोस्तों, हमने जो है फेज और ये देखिए दोस्तों न्यूट्रल काला वाला, दोनों को हमने डायरेक्ट कर दिया है। इसी को जो है हम लोग जो है SHORT CIRCUIT कंडीशन कहते हैं।
अगर दोस्तों आप सभी को वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। Thank you.